Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं yield method in Java. Multi threading chapter हम लोग कवर कर रहे हैं, राइट। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था ज्वाइन मेथड क्या होता है, विद एग्जांपल हमने कवर किया था, right. Very very important for the interview purpose. अगर जहाँ आपका छूट गया था प्रीवियस वीडियो एक बार देख लो, क्लियर है। चलिए yield method के बारे में बात करते हैं, पहले थ्योरेटिकल समझते हैं देन प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। मैंने डेफिनेशन लिखा है, yield method is a static method of the thread class and it is used to pause the currently executing thread temporarily, ठीक है, allowing other threads to execute. Clear a point? When a thread calls yield method, yield, yield method यहाँ पे लिख दो या yield method, it gives hint to the thread scheduler, बोल सकते हो यहाँ पे scheduler या thread scheduler लिख लो, thread scheduler that that देखो that it's willing to give up its current time silence and let other threads run. इसका क्या मतलब होता है भाई? तो बेसिकली किसी भी थ्रेड पे अगर जहां आप अप्लाई करते हो yield method, तो yield method का काम है क्या कि हिंट देता है कि मैं रुक जाता हूं और अदर थ्रेड को चांस देता हूं एग्जीक्यूट होने के लिए। अब ये जो बेसिकली हिंट देता है थ्रेड शेड्यूलर को, अब थ्रेड शेड्यूलर पे डिपेंड करता है उस ही हिंट को एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। क्लियर एंड पॉइंट डन। तो बेसिकली ये पॉज करने के लिए yield method यूज का होता है, ठीक है। जैसे छोटा सा एक एग्जांपल देता हूँ। सपोज करो किसी आप सपोज छोटा सा शॉप ले लो, एक शॉप है जैसे कि भी मार्ट है, ठीक है ना। भी मार्ट में आपने सामान लेने के लिए गया, आपने बहुत सारा सामान खरीद लिया और बिलिंग के लिए आप लाइन में लग गए, ठीक है। और जो आपके पीछे गेस्ट है ना उसने बस एक सामान लिया है, तो आपको बिलिंग करवाने में आधे घंटे लग सकते हैं और जो पीछे आपका है उसको ना पांच मिनट का काम है, ठीक है ना। तो आप उसको चांस दे रहे हो कि भाई आप पहले कर लो क्योंकि मुझे टाइम लगेगा। अब आप जो उसको चांस दे रहे हो ये डिपेंड करता है अकाउंट, जो अकाउंट पर्सन बिलिंग के लिए बैठा है आगे, जो बिलिंग पर्सन है उस पर डिपेंड करता है उस चीज को एक्सेप्ट करे या ना करे। वो बोलेगा नहीं सब लाइन में आओ, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट, डन। तो यही आपका yield method का काम होता है, मतलब करंट थ्रेड को एग्जीक्यूट करना स्टॉप कर देता है और चांस देता है अनदर थ्रेड को एग्जीक्यूट होने के लिए। क्लियर है पॉइंट। अगर जहाँ सारे सेम प्रायोरिटी का होता है तो उस केस में ना थ्रेड शेड्यूलर पे डिपेंड करता है कि कौन से कब एग्जीक्यूट करवाएगा। क्लियर है पॉइंट, डन। चलिए अब इसका मेथड होता है public, static, native, void, yield method. Static method है, नेटिव का मतलब ये होता है कि इस मेथड का इंप्लीमेंटेशन किसी अदर लैंग्वेज में किया गया है। क्लियर है ना पॉइंट, डन।
सो yield method अगर जहाँ किसी भी Thread पे आप अप्लाई करोगे तो वो करंट Thread जो होगा, जिस Thread पे अप्लाई करोगे वो स्टॉप हो जाएगा और चांस देगा अनदर Thread को, ठीक है। टेम्परेरी स्टॉप हो जाएगा, चांस अनदर Thread को देगा, आप पहले एग्जीक्यूट कर जाओ। और ये चीजें Thread शेड्यूलर को बताएगा और Thread शेड्यूलर पे डिपेंड करता है उस चीज को एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। क्लियर है ना? चलिए हम लोग प्रैक्टिकल करते हैं, प्रैक्टिकल समझते हैं। मैं यहाँ पे एक फाइल बना लेता हूँ, इसको मैंने सेव कर दिया, फाइल का नेम दे दिया मैंने यहाँ पे yield ही दे देता हूँ, yield, ठीक है, yield डॉट Java। क्लियर है पॉइंट? डन। चलिए अब यहाँ पे मैं एक क्लास बना लिया, क्लास का नेम दे दिया मैंने माई Thread, कुछ भी दे सकते हो क्लास का नेम। एक्सटेंस किया Thread को और इसके अंदर जो आपका प्री डिफाइंड मेथड है हम यूज कर लेते हैं, पब्लिक वॉइड रन मेथड, ठीक है। इसके अंदर मैं लूप लगा देता हूँ एंड कुछ मैं लूप चला देता हूँ वन से थ्री तक, कुछ प्रिंट करवा लेता हूँ, ठीक है, इक्वल टू थ्री तक, then I plus plus. Clear है। इसके अंदर मैं यहाँ पे प्रिंट करा देता हूँ system dot out dot print L N. यहाँ पे मैंने प्रिंट करा दिया चाइल्ड Thread, ठीक है, क्लियर है पॉइंट। चलिए देन ये आपका मेथड क्लोज, यहाँ पे मेन मेथड क्रिएट कर लेता हूँ। मेन मेथड के अंदर मैं ऑब्जेक्ट क्रिएट करूंगा पहले माई Thread क्लास का, T one equal to new my thread, then T one dot start हमने स्टार्ट कर दिया। क्लियर है पॉइंट। और ये जो लॉजिक लिखा है मैंने सेम लॉजिक मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और मेन मेथड के अंदर भी मैंने सेम पेस्ट कर दिया और यहाँ पे लिख देता हूँ मेन Thread. क्लियर है पॉइंट। अभी मैं कहीं पे भी yield method यूज नहीं किया हूँ। क्लियर है पॉइंट। तो इस केस में क्या होगा, ये भी आपका वन से लेके थ्री तक प्रिंट होगा, ये भी वन से लेके थ्री तक, है ना। तो ये बेसिकली अनएक्सपेक्टेड आउट आउटपुट देगा दोनों मिक्सअप, इसलिए क्योंकि Thread शेड्यूलर डिसाइड करेगा कौन सा Thread को कब एग्जीक्यूट करवाना है, तो दोनों मिक्सअप रिजल्ट आएगा आपके पास, है ना। तो चलिए एक बार चला के देखते हैं पहले इसको। तो मैं यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेता हूँ। देन मेरा फोल्डर है डेस्कटॉप पे, तो सी डी डेस्कटॉप पे, देन सी डी Java नाम का फोल्डर है, Java नाम फोल्डर में चले गए। देन Java सी, मेरा फाइल का नेम है yield डॉट Java।
कंपाइल्स फाइन। क्लास का नेम है मेरा माई थ्रेड। चलिए हम क्लास का नेम देखो यहाँ पे क्लियर है। और मैं दो तीन बार एग्जीक्यूट करूंगा तो मिक्सअप आ गया। देखो यहाँ पे दो बार मेन प्रिंट किया है, देन लास्ट में आपका मेन, बीच में चाइल्ड थ्रेड, ठीक है। तो मिक्सअप आउटपुट देगा क्योंकि थ्रेड शेड्यूलर बेसिकली जेवीएम का पार्ट होता है, वो डिसाइड करता है कौन सा थ्रेड को कब एग्जीक्यूट करवाना है, ठीक है ना, क्लियर है, क्योंकि दोनों अभी सेम प्रायोरिटी का है। अब इस केस में हम क्या करने वाले हैं, मैं यूज करने वाला हूं यहाँ पे मेन के अंदर T one dot yield method, ठीक है, क्लियर है point. T one dot yield method मैंने यूज किया, तो बेसिकली टी वन, यहाँ पे टी वन मत लिखो, थ्रेड डॉट यील्ड लिखो, ठीक है। तो ये बेसिकली मेन थ्रेड का जो एग्जीक्यूशन है ये बेसिकली हिंट दे रहा है थ्रेड शेड्यूलर को मैं वेट कर सकता हूं और इसको आप चांस दे रहे हो एग्जीक्यूट होने का, ठीक है। लेकिन जो आप हिंट दे रहे हो कि मैं स्टॉप हो सकता हूं, ठीक है, थ्रेड शेड्यूलर को आपने बता दिया, लेकिन थ्रेड शेड्यूलर पे डिपेंड करता है कि वो इस चीज को एक्सेप्ट करे या इग्नोर करे या रिजेक्ट करे, है ना, क्लियर है पॉइंट। चलिए इस बार चलाते हैं, एक बार कंपाइल कर लेते हैं, कंपाइल्स फाइन, रन किया। देखो यहाँ पे आपका, देखो इस केस में आपका, देखो यहाँ पे क्या सबसे पहले मेन प्रिंट हो रहा है, देन चाइल्ड मिक्सअप दे रहा है, मतलब इग्नोर कर रहा है ना। तो हम क्या करते हैं, इसको एक बार यहाँ से हटा के इस जगह यूज करते हैं मेन मेथड के अंदर। चलिए एक बार कंपाइल करते हैं। देखो इस केस में सही आ रहा है, ये आपका चाइल्ड थ्रेड वेट कर रहा है, ठीक है, मेन थ्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है। एक दो बार और हम चलाते हैं, देखो दूसरा बार भी आपका सही आया। लेकिन विंडो के केस में देखना अनएक्सपेक्टेड आउटपुट आएगा, दो तीन बार करोगे थ्रेड शेड्यूलर हो सकता है कि एक्सेप्ट ना करे नेक्स्ट टाइम। चलिए देखो दो तीन बार करके देखते हैं, देखो इस केस में यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया, इग्नोर कर दिया, देख लो, ठीक है। हमने इस बेसिकली मैं आपका चाइल्ड थ्रेड के अंदर लगाया, तो चाइल्ड थ्रेड क्या बोल रहा है कि थ्रेड शेड्यूलर को मैं वेट कर सकता हूँ, मैं चांस दे रहा हूँ मेन थ्रेड में जो प्रोग्राम है उसको एग्जीक्यूट, मेन थ्रेड को एग्जीक्यूट करने का, ठीक है। लेकिन थ्रेड शेड्यूलर पर डिपेंड करता है उसको एक्सेप्ट करे या इग्नोर करे। क्लियर है पॉइंट। तो यहाँ पे तो दो बार तो आपका ये देखो, यहाँ पे भी आपका एक्सेप्ट किया, यहाँ पे भी एक्सेप्ट किया, यहाँ पे इग्नोर कर दिया। क्लियर है पॉइंट। तो ये यील्ड मेथड का काम होता है। आई होप क्लियर है, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल नंबर टू, अगर जहां आप इसको यहां से हटा के यहां लिखोगे तो यहाँ पे आपका क्या करना चाहिए, दो तीन बार चलाओगे तो पता चल जाएगा। तो ये बेसिकली ये जो मेन थ्रेड है, मेन थ्रेड के अंदर जो हमने प्रोग्राम लिखा है, ये हिंट दे रहा है थ्रेड शेड्यूलर को कि मैं वेट कर सकता हूँ, पहले चाइल्ड थ्रेड को एग्जीक्यूट होने दो। ये मैंने हिंट दे दिया, लेकिन थ्रेड शेड्यूलर डिपेंड करता है, उस पर डिपेंड करता है कि किसको चांस देगा, ठीक है। वो जो हमने हिंट दिया वो एक्सेप्ट करे मेरा हिंट या रिजेक्ट करे, तो उस पर डिपेंड करता है, ठीक है ना। चलिए तो इस केस में एक दो बार चलाते हैं, पहले कंपाइल कर लो भाई।
कंपाइल्स फाइन, रन करते हैं तो देखो पहले मेन चल रहा है, तो इस केस में आपका एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा है, देखो इग्नोर, रिजेक्ट कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है, ठीक है। देखो देखो क्लियर है। तो विंडो के केस में होता है, थ्रेड शेड्यूलर पे डिपेंड करता है कि इसको एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। Clear and point done, I hope clear है, ठीक है। चलिए ये आप एग्जांपल नंबर टू है, ये पूछा गया इंटरव्यू में कि yield() method का क्या काम होता है, ठीक है ना। आई होप क्लियर है, इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, प्रैक्टिकल करोगे तभी कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, ठीक है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है, सब्सक्राइब करो यार। थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।